इस लेक्चर के अंदर हम देखेंगे average क्या होती है। urdu में इसे औसत कहते हैं और ऑन एन average आप अक्सर बात करते हैं average इतनी है। जैसे आप क्रिकेट का मैच देख रहे हैं, रन रेट की average आपके पास आ जाती है, average स्कोर आ जाता है आपके पास कि कितना चल रहा है। यानी कि आप हर एक चीज़ को किसी नंबर पे अगर डिवाइड करके उसका फाइनल सेंट्रल टेंडेंसी निकाल लें तो उसको average बोलते हैं। I know this is very easy to know about के average क्या होती है। मिसाल के तौर पे आपको घर में सभी बच्चों को कोई आपके चचा या मामा जो है वो ईद दे के गए हैं, ईदी जिसे बोलते हैं, तो एक को दस रुपये दिए, एक को बीस दिए, एक को तीस दिए। आपकी मम्मा कहती है ऑन एन average कितने पैसे दे गया मेरे बच्चों को, सो दस जमा बीस जमा तीस डिवाइडेड बाय तीन कर लेंगे उसको, तो आपके पास उसका आंसर आ जाएगा कि ऑन एन average बीस रुपये हर बच्चे को दे के गए, ठीक है। लेकिन आपको पता है कि बड़ों को ज़्यादा मिलती है और छोटों को थोड़ी सी कम दे के जाते हैं। So this is how they are dealing with, um, uh, with the Eidi. But हम इसको और भी डिटेल में देखते हैं। यहाँ पे स्क्रीन के ऊपर अब हम देखेंगे कि किस तरीके से हमारे पास जो mean है वो काम करता है। असल में mean होता क्या है, पहले तो इसकी गोरे की डेफिनेशन देखते हैं कि गोरा क्या कहता है कि mean क्या है, फिर हम अपनी बनाते हैं। रीज़न ये है कि हम जब समझते हैं चीज़ों को तो वो ज़्यादा इजी हो जाता है अगर हम दूसरे का पर्सपेक्टिव लेके चलें। सबसे पहले यहाँ पे आपके पास जो the mean, इसको हम average भी बोलते हैं, मैंने पहले बोला, इन इट्स सिंपलेस्ट फॉर्म, यानी कि सिंपलेस्ट फॉर्म जो है mean की, is the average of set of numbers, ठीक है। अब आपको भी पता है कि average क्या होती है, लेकिन it's calculated by adding all the numbers, यानी कि ये मेरे पास तीन नंबर हैं जो हमें ईदी मिली है। वो कहता है कि इसको सभी को सम कर लो, प्लस प्लस सम कर लिया together and then divided by the count of those number. Count कितना है जी इसका, डिवाइडेड बाय एक, दो नंबर, तीन नंबर, तीन लोगों को ईदी मिली तो तीन हो गया। और ये जो है हमारे पास इसका आंसर आ जाएगा। सो बीस जमा तीस जमा दस, साठ डिवाइडेड बाय तीन, ऑन एन average हमारा जो आंसर है ट्वेंटी आता है, ठीक है। अब आपको भी पता है कि average हमारे पास आ गई है, लेकिन हम इसको अब data science के पर्सपेक्टिव से देखते हैं। ये हमारे पास क्या बताता है, centre of gravity in a data set, यानी कि बीस के इर्द गिर्द सारा डेटा घूम रहा है, बीस के इर्द गिर्द डेटा घूम रहा है। अब हम देखेंगे कि data analysis के अंदर mean जो है ये किस तरीके से हमारी हेल्प आउट करता है। हम अक्सर औकात जो mean है वो निकालते हैं वेरिएबल्स का। से फॉर एग्जांपल मेरे पास ये पूरा एक कॉलम है टाइटैनिक के डेटा सेट का, या कोई भी डेटा सेट लें, इसका नाम है एज, और एज हर किसी की यहाँ पे लिखी हुई है ईयर्स के अंदर, ठीक है। ईयर्स के अंदर इन हर किसी की एज लिखी है। तो एज फॉर एग्जांपल आपके पास आती है दस साल, बारह साल या पंद्रह साल, बारह साल, पंद्रह साल, तेरह साल, बारह साल, तीस साल, छत्तीस साल, ठीक है। सो ये जो इनके अंदर पॉइंट्स है ना, ये काउंट हो रहा है और जब आप पाइथन के अंदर या किसी भी कॉन्सेप्ट के अंदर इसका mean निकालते हैं तो बेसिकली इन सभी को जमा करके इनके पूरे नंबर पे डिवाइड किया जाता है, ठीक है। अब आप कहेंगे कि इनको जमा करके डिवाइड किया जा रहा है तो ये कौन कर रहा है? ये बेसिकली एक्सेल के अंदर, पाइथन के अंदर और डिफरेंट सॉफ्टवेयर्स के अंदर ये मैथमेटिकल इक्वेशंस जो हैं ऑटोमेटिकली ऐड की होती हैं कि अगर mean ऑफ एज लेना है तो आपके पास जो फाइनल आंसर आएगा that would be according to this number. लेकिन इसको और भी समझने के लिए हम इस नंबर को लिखते हैं कैसे हैं, यानी कि इक्वेशन क्या है mean की। इक्वेशन लिखना इस वजह से ज़रूरी है ताकि आपको समझ आए कि आपको अगर इक्वेशन की समझ लगी तो किसी भी एक पूरे पूरे वेरिएबल का या कॉलम का आप average निकाल सकते हैं। अब यहाँ पे mean इज इक्वल टू, इसको बोलते हैं सम, यानी कि सम कर लिया हमने सभी का, और ये ग्रीक लेटर कैपिटल सिग्मा है, इसका नाम है सिग्मा और वो भी कैपिटल वाला, ठीक है। तो मैथमेटिकल नोटेशन के अंदर इसको सिग्मा बोला जाता है, कैपिटल वाला। आपने क्या करना है, जो स्मॉल लेटर में सिग्मा होता है वो देखना क्या होता है, but for now capital letter में सिग्मा हो गया। सो समेशन या इसको सिग्मा बोलते हैं, I is equal to one और यहाँ पे एन लिखा जाता है, and then you can say x of I divided by N. अच्छा, अब अक्सर औकात लोग जो हैं इसी इक्वेशन की बेस पे परेशान हो जाते हैं, क्या मुश्किल इक्वेशन है। इसको मैं लफ्ज़ों में लिखता हूँ, sum of all numbers divided by count of numbers, या आप इसको बोल सकते हैं टोटल नंबर्स। सिंपल यही इक्वेशन और मैथमेटिकल नोटेशन में लिखी गई है। अब इसको पढ़ा कैसे जाता है, क्योंकि मैथमेटिक्स जो हैं वो भी आपको आनी चाहिए और आप में से काफ़ी लोगों ने इसे पढ़ा भी होगा। हम इसे ये बोलते हैं कि sum of all numbers, I is equal to one का मतलब ये है कि आपने पहले नंबर से स्टार्ट करना है। मेरे पास नंबर्स हैं कुछ दस, मैं यहाँ पे नंबर लिखता हूँ दस, बीस, तीस, पचास, सत्तर, अस्सी। <coughs> ये मैंने नंबर लिख लिए। अब आप देखेंगे कि यहाँ पे भी लिखा है कि सम, ये इसका मतलब है सम, ये जो सिग्मा है इसका लिटरल मतलब है कि सम आपने कर लिया, इसको ऐसे लिखा जाता है, ठीक है। और अक्सर औकात मैथमेटिकल नोटेशन में समथिंग लाइक दिस। तो सम ऑफ ऑल नंबर्स, लेकिन यहाँ पे लिखा हुआ है sum of all numbers starting from I is equal to one. I का मतलब ये है कि जब आपका पहला नंबर होगा वहाँ से आपने स्टार्ट करना है, ये वाला I is equal to one, और जा, जाते जाएं, ये, ये नंबर उठाएं, पहला आ गया जमा, दूसरा आ गया जमा, तीसरा आ गया। तो इसको I is equal to one बोला, यहाँ पे I is equal to two, I is equal to three, I is equal to four, I is equal to five, I is equal to six, up to जितने मर्जी नंबर हों उसको बोलते हैं I is equal to N. यही चीज़ लिखी है कि पहले से स्टार्ट करके एन तक जाना है, ठीक है। अब अगली चीज़, ये हमने बता दिया कि पहले नंबर से स्टार्ट करना है और एन तक जाना है। एक्स क्या है, एक्स की वैल्यूज़, ये एक्स है बेसिकली, ठीक है। तो एक्स की वैल्यू जहाँ पे जो होगी उसको आगे सम करते जाना है, यानी कि पहली, फिर दूसरी इसके अंदर सम होगी, फिर तीसरी, फिर चौथी, फिर पांचवी, फिर छठी, फिर सातवीं, फिर आठवीं, एंड then so on, आगे वाली हो जाएंगी वैल्यू। सो इस तरीके से इसको पढ़ा जाता है average को, क्योंकि हमने आगे भी मैथमेटिकल नोटेशंस देखनी है ताकि आपको समझ आ जाए। अब यहाँ तक आपको समझ लगी कि हम इसको क्यों पढ़ते हैं। और सिग्मा जो है ये बेसिकली ग्रीक कैपिटल लेटर है, इसको सिग्मा बोलते हैं, which is use to denote sum. ये मैथ के अंदर सम को डिनोट करने के लिए हमें पढ़ाया जाता है और आप इसको बारहा कई दफ़ा कई जगहों पे ज़रूर देखते हैं, ठीक है। यहाँ पे समझ आ गई बात की आपको। अब I know कि आपको ये चीज़ें पता हैं, लेकिन ये मसला तब ख़राब होता है जब हमें कुछ और डिटेल में चीज़ों को देखना होता है। अब फॉर एग्जांपल मेरे पास ये नंबर है दस, बीस, तीस, दस जमा बीस जमा तीस डिवाइडेड बाय तीन करता हूँ मैं, तो ये साठ बाय बीस आ, साठ बाय तीन आ जाता है। इसको मैं काटता हूँ तो मेरे पास बीस ऑन एन average आ गई। लेकिन अगर आप गौर करें ये average तो आ गई हमारे पास, वो जो सेंटर लाइन थी वो हमारे पास आ गई, लेकिन अगर आप देखें तो इसकी इस साइड पे भी और इस साइड पे भी नंबर्स मौजूद हैं। अगर ये बीस है तो इसकी लेफ़्ट साइड पे दस मौजूद है, राइट साइड पे तीस मौजूद है, ठीक है। इसी चीज़ को हम वेरिएबिलिटी बोलते हैं, यानी कि यहाँ से स्टार्ट किया, इसका सेंटर ये है और ये वेरिएबिलिटी है। मिसाल के तौर पे अगर हम किसी चीज़ की average लेते हैं तो वो डेटा का सेंटर तो हो गया, लेकिन उसके लेफ़्ट साइड पे भी कोई डेटा होता है और राइट साइड पे भी। सेंटर तभी बनता है ना जब लेफ़्ट और राइट में कोई चीज़ें हों। अब यहाँ पे आपको मैं उसी डेटा को शो करवाता हूँ, देखिएगा आपका डेटा जो है वो ज़्यादातर सेंटर में है, ठीक है। आपका डेटा कम में, आप उस पॉइंट से दूर अगर जाते जाएं, ठीक है, यानी कि सेंटर में ज़्यादा डेटा है, अगर दूर जाते जाएं तो कम है, ठीक है। और अगर हम इसी को कुछ इस तरीके से प्लॉट करें तो ये हमें इस तरीके से बताता है कि जनाब जब आपका डेटा ज़्यादा है, इसको फ्रीक्वेंसी लिखते हैं यहाँ पे, और यहाँ पे हम लिख देते हैं वैसे ही अपना जो भी डेटा है। तो आप देख सकते हैं कि सेंटर जो है वो तो ये है, लेकिन साइडों पे जो चीज़ फैली हुई है इसको हम बोलते हैं वेरिएबिलिटी। तो सेंट्रल टेंडेंसी ये होगी हमारे पास, सेंट्रल टेंडेंसी यानी कि डेटा का सेंटर, और जो साइड पे डेटा फैला हुआ है इसको हम बोलते हैं वेरिएबिलिटी और स्प्रेड, वेरिएबिलिटी और स्प्रेड ऑफ डेटा।
अब वेरिएबिलिटी और स्प्रेड में क्या फ़र्क है? कोई फ़र्क नहीं है, दोनों सेम हैं, एक दूसरे के सिनोनिम है। अब डेटा कितना फैला हुआ है, it matters on the mean, median और मॉड और उसके स्प्रेड पे। अब स्प्रेड को भी समझने के लिए तीन चार चीज़ें जो हम आने वाले टॉपिक में देखेंगे। ये बात मैंने क्यों छेड़ी? ये इस वजह से छेड़ी कि अगर आपका डेटा इसका सेंटर ये बनता है और साइडों पे इस तरीके से वो डिस्ट्रीब्यूटेड है कि उसकी राइट साइड चिपकी हुई है, ये चिपकी हुई साइड है, चिपकी हुई, पिचकी हुई, नॉट चिपकी हुई, पिचकी हुई, पिचकी हुई साइड है, ठीक है, और दूसरी साइड ठीक है। यानी कि एक बंदे का अगर एक गाल पिचका हुआ और दूसरी साइड पे वो अच्छा खासा डेटा हो, सो वो जो डेटा होता है ये डिफरेंट डिस्ट्रीब्यूशन को शो करता है। और इसका मेन सेंटर नहीं होगा, इसका मेन वही पॉइंट होगा जिसके इर्द गिर्द ज़्यादा डेटा है। तो ज़रूरी नहीं है हर दफ़ा जो आप डेटा ड्रॉ करें उसका सेंटर बिल्कुल सेंटर हो, कभी कभार वो लेफ्ट साइड पे भी हो सकता है। और अगर वही डेटा का जो इस तरीके से स्प्रेड है समथिंग लाइक दिस, तो इसका सेंटर राइट साइड पे भी हो सकता है। सो ये डिस्ट्रीब्यूशंस होती हैं जो हम इंशाल्लाह देखेंगे। बट फॉर नाउ मीन की आपको समझ लगी average क्या होती है और किस तरीके से वो सेंटर में आती है, इफ़ यू नो कि उसको किस तरीके से हम लिखते हैं। अब मीन की average की कुछ टाइप्स हैं और उन टाइप्स को हम बारी बारी देखते हैं और उन टाइप्स ऑफ मीन्स को हम पढ़ के फिर इंशाल्लाह आगे मूव करते हैं। सबसे पहली टाइप जो है यहाँ पे that is arithmetic mean. Arithmetic mean क्या है? अगर इसकी डेफिनेशन देखी जाए, ये कॉमन टाइप ऑफ मीन है जिसको मैंने अभी आपको बताया, और इसकी वैल्यू कुछ इस तरीके से आ जाती है हमारे पास जब हम सभी को सम करें और डिवाइडेड बाय एन कर दें। This is called arithmetic mean, पहली मीन की टाइप। फिर हमारे पास अरिथमेटिक मीन के अलावा कुछ और टाइप्स भी होती हैं, जैसे कि जियोमेट्रिक मीन है, हार्मोनिक मीन है और ट्रंकेटेड मीन है। मैं अभी आपको दिखाता हूँ और इसको बारी बारी डिस्कस करते हैं। ये आ गया जियोमेट्रिक मीन। अब जियोमेट्रिक मीन क्या होता है? आपने क्या करना है, आपने सारे पॉइंट्स को मल्टीप्लाई करना है, मल्टीप्लाई करने के बाद उसका वन ओवर थ्री की पावर उसकी ले लेनी है। यानी कि इसको हम ये भी बोल सकते हैं, हम इसको इस तरीके से भी बोल सकते हैं कि आप उसका स्क्वायर रूट ऑफ नंबर ले लें, यानी कि जो उसका रूट है, अंडर रूट है, उसकी पावर उतनी आप लिख सकते हैं। फॉर एग्जांपल ये तीन नंबर हैं तो आपने इसके ऊपर इसकी पावर वन ओवर थ्री लिख देनी है। तो ये जियोमेट्रिक मीन है। और जियोमेट्रिक मीन कब यूज़ होता है? जब आपके पास वैल्यू ऐसी हों जिनकी रेंजेस या यूनिट्स चेंज होते रहें, सच एज ग्रोथ रेट। अब ये ग्रोथ रेट है, इसका रेट भी चेंज हो रहा है किसी भी प्लांट का या किसी भी बायोलॉजी के अंदर, तो तब आप जियोमेट्रिक मीन यूज़ करते हैं। लेकिन data science के अंदर बहुत कम यूज़ होता है, but still we need to know. आपकी असाइनमेंट ये है कि आपने जियोमेट्रिक मीन को अच्छे से जो है वो देखना है कि कहाँ पे कब कैसे और क्यों यूज़ होता है। ठीक है, जियोमेट्रिक मीन कैसे कैलकुलेट करना है? आपके पास तीन नंबर हैं, 1.05, 1.08 एंड 1.07। इसको आप मल्टीप्लाई करके वन, वन ओवर थ्री की पावर कर देते हैं, that approximately give you this number. ठीक है, इस नंबर को भी आप देख सकते हैं या इसको 6.67% भी आप लिख सकते हैं कि average ग्रोथ आपकी इतनी है।
Okay, the next thing is called harmonic mean. Harmonic mean क्या होता है? हार्मोनिक mean ये चीज़ होती है कि आप रेसिप्रोकल ऑफ अरिथमेटिक mean, यानी कि अरिथमेटिक mean जो हमारे पास था, अगर मैं अरिथमेटिक mean लिखूं, mean मैं इसको ए आर लिख रहा हूँ सिंपली, बाद में हम देखते हैं कि इसको कैसे लिखना है। अरिथमेटिक mean हमारे पास था summation of I is equal to one से लेके एन तक x of I divided by N. अब इसका रेसिप्रोकल क्या होगा, अगर आप गौर से देखें इसका रेसिप्रोकल होगा one over summation of I is equal to one, N यहाँ पे आ जाएगा x of I divided by N, ठीक है। तो अगर हम इसको और सॉल्व करें तो हमारे पास ये वाली इक्वेशन बन जाएगी, ठीक है। कैसे बनेगी मैं अभी आपको दिखाता हूँ। आपको पता होगा अगर आपको बेसिक मैथमेटिक्स आती है, एन ऊपर चला जाएगा यहाँ से, और हमारे पास जो सिंपल इक्वेशन बचेगी that would be something like this, ठीक है, वन ओवर एक्स। तो रेसिप्रोकल लेने के बाद हमारे पास कुछ इस तरीके से इक्वेशन आ जाएगी। अब इसका मतलब ये हुआ कि हमने ये वाली इक्वेशन में वैल्यूज़ पुट करनी है और हमारे पास हार्मोनिक mean आ जाएगा। और ये तब यूज़ होता है जब आपने स्पीड अपनी कैलकुलेट करनी होती है किसी एक यूनिट के अंदर, और ये आपको बड़ा इफेक्टिव आंसर देता है। मिसाल इसकी मैं आपको देता हूँ, चालीस, साठ और अस्सी का, चालीस, साठ और अस्सी का अगर आप अरिथमेटिक mean लें तो इसको डिवाइडेड बाय थ्री करेंगे और ये तकरीबन एक सौ चालीस, एक सौ अस्सी डिवाइडेड बाय तीन, तीन छः बार अठारह और ज़ीरो, ये साठ आंसर आता है। लेकिन हार्मोनिक mean आपको क्या करता है, एक हार्मोनी में रखते हुए fifty three point three three answer देता है, which is more accurate. Reason क्या है कि हमने अपनी average स्पीड कैलकुलेट करनी होती है और उसके लिए आपको, अ, से फॉर एग्जांपल हम क्या करते हैं, राउंड ट्रिप बनाते हैं और डिफरेंट स्पीड्स की बेस पे उसको कैलकुलेट किया जाता है। कभी आपकी चालीस स्पीड है, कभी साठ है, कभी अस्सी है, तो ऑन एन average आपकी साठ नहीं होगी। You need to calculate using this thing. और ये रेट्स एंड रेशो के अंदर यूज़ होता है, लाइक स्पीड होगी या प्रोडक्टिविटी होगी या ऐसी चीज़ को मेजर करना जो कॉन्टीन्यूसली चेंज भी हो रही है, पॉजिटिव भी जा रही है, नेगेटिव भी जा रही है, और उसके अंदर टाइम का रोल है, ठीक है, ख़ास तौर पे प्रोडक्टिविटी ओवर टाइम आपके पास आ गया। सो वहाँ पे आप हार्मोनिक mean यूज़ करते हैं। अब हार्मोनिक mean के बाद हमारे पास आता है वेटेड mean. और अक्सर औकात आपको पता है कि जब आप अपनी सी जी पी एस वगैरह, सी जी पी एस वगैरह जो है वो कैलकुलेट करते हैं तो आप इसकी बेस पे करते हैं। इसकी भी इक्वेशन थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड है, बट ऑन दी एंड आप हर चीज़ का वेट लिखते हैं। से फॉर एग्जांपल मेरे पास एक पेपर है, मैं मतलब आपके यहाँ पे आपको एग्जांपल देता हूँ कि आपका जो रिटन पेपर है उसके फिफ्टी परसेंट मार्क्स हैं, वाइवा के आपके 25% हैं और असाइनमेंट के जिसे हम सेशनल मार्क्स बोलते हैं वो भी 25 अगर रख लें। तो हमारे पास अगर पेपर के मार्क्स आएंगे, से फॉर एग्जांपल वो आ गए अस्सी बटा सौ, ठीक है, ये मैंने लिख लिया यहाँ पे। अब दूसरी साइड पे से फॉर एग्जांपल अस्सी की बजाय यहाँ पे नब्बे आ गया और यहाँ पे सत्तर आ गया। इसका मतलब ये नहीं कि हम सीधा सीधा इन तीनों को जमा करेंगे और हमारे पास जो वैल्यू आएगी वो average होगी, लाइक, um, दो सौ चालीस डिवाइडेड बाई तीन, तीन आठ बार चौबीस और अस्सी, ये हमारे पास इसका बेसिक आंसर आ रहा है, ठीक है, अगर देखा जाए। लेकिन हमने क्या करना है, हमने इसकी वेटेड average निकालनी है। और यूजुअली वेटेड average क्या होती है, आप हर एक पॉइंट को यानी कि अस्सी को मल्टीप्लाई करेंगे पॉइंट फाइव से, ठीक है, प्लस नब्बे को मल्टीप्लाई करेंगे पॉइंट टू फाइव से, प्लस सेवेंटी को मल्टीप्लाई करेंगे पॉइंट टू फाइव से, ठीक है। इस तरीके से आप मल्टीप्लाई करेंगे and then divided by their ratios. वही चीज़ point five plus point two five and then plus point two five, let me see, two five, no no no, okay भाई, अच्छा भाई ये ग्लिच भी एंड टाइम पे आना होता है। लेट मी सी ये ग्लिच क्यों आ रहा है। ओके, तो ये था point two five plus point two five. इस तरीके से इसको कैलकुलेट करेंगे। अगर फिर भी अस्सी आ रहा है डजेंट मैटर, लेकिन on the other side it should be calculated like this, ठीक है। सो इस तरीके से आपका वेटेड mean आ जाएगा, राइट। तो वेटेड mean इस तरीके से होगा। फिर आपके पास जो लास्ट आता है वो होता है ट्रंकेटेड mean, और ट्रंकेटेड mean या हम इसको बोलते हैं कि एक साइड पे झुका हुआ mean. फॉर एग्जांपल अगर आप डेटा का एंड, यानी कि अगर आप गौर करें, ये आपके पास डेटा है एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, आप एंड से टेन परसेंट काट दें और यहाँ से ये काट दें, जो सेंटर में डेटा बचता है उसका mean ले लें। इसका क्यों फ़ायदा है? इसका फ़ायदा ये है कि ये मोर एक्यूरेट होगा। अगर टॉप टेन परसेंट आप निकाल देते हैं, इसका मतलब उसमें अगर कोई आउटलायर है वो तो गया, निकल गया, ठीक है। और अगर आप बॉटम टेन परसेंट भी निकाल देते हैं तब भी आपका आउटलायर जो लोएस्ट एक्सट्रीम के ऊपर है वो भी निकल जाएगा। So this is how you can actually calculate different mean types. और mean और average को कैलकुलेट करने के लिए आप पाइथन का भी सहारा ले सकते हैं, and then you can also calculate the average based on different things. अब मैं आपको दिखाता हूँ कि average को कैलकुलेट किया कैसे जाता है if you are using Python. और पाइथन के अंदर बहुत आसान है, किस तरीके से करना है हम वो देखेंगे अभी, और फिर हम आगे मूव करते हैं। Let's show you in Python.
Just a minute, okay जी, तो यहाँ पे आपके सामने स्क्रीन शेयर हो रही है। मैं यहाँ पे सिक्स नंबर फोल्डर बनाता हूँ पहले, जिसमें हम स्टैट के सारे कोड रखेंगे और ये गिटहब की रेपोजिटरी के ऊपर चला जाएगा। mean नहीं, इसको बोलते हैं statistics, सारे के सारे statistics के कोड इसके अंदर होंगे। ज़ीरो वन mean डॉट, बल्कि इसको मैं बोलता हूँ central ten ten C dot I P Y N B. So ये हमारे पास आ गया। हमने क्या करना है, कोई भी अपना कर्नल सेलेक्ट कर लेना, जो हम पहले भी करते आए हैं। तो यहाँ पे import pandas as P D, pandas as P D, import numpy, import, मैं इसको थोड़ा सा जूम इन कर लेता हूँ ताकि बाकियों को भी नज़र आए। Import numpy as N P and then हम यहाँ पे import seaborn as S N S भी कर लेते हैं। ये हमने तीन लाइब्रेरीज इंपोर्ट की। अब यहाँ पे इसके साथ ही हम कोई डेटा इंपोर्ट करते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं टाइटैनिक का डेटा लेता हूँ ताकि आपको समझ आ जाए। तो यहाँ पे हम लिखेंगे S N S dot load data set और इसके अंदर लिखते हैं टाइटैनिक। ये हमारे पास डेटा आ गया। डेटा को लोड करने के बाद हम उसका हेड देख लेते हैं कि किस तरीके से डेटा आ रहा है। ये हमारे पास डेटा है, ठीक है। अब मैं फेयर का average कैलकुलेट करना चाहता हूँ, ठीक है, फेयर वाले कॉलम का। तो सिंपली मैं क्या करूँगा, डी एफ के अंदर फेयर लिख के डॉट mean, ये मेरे पास जी average हो गया इसका बत्तीस इशारिया दो zero. And this is how you can calculate an average of any column. तो ये हमारे पास फेयर का कॉलम था एक, और इस कॉलम का हमने average ले लिया। यहीं पे अगर आप एज की average देखेंगे तो आपके पास कुछ इस तरीके से आ जाएगी, उनतीस साल। और एक और तरीकाकार ये है कि अगर आप एज और फेयर इन दोनों का जो कंपैरिजन करना चाहते हैं, सो आप ये नहीं करेंगे कि फेयर वर्सेस एज करेंगे, आप करेंगे किसी एक कैटेगोरिकल कॉलम का कंपैरिजन, यानी कि मेल वर्सेस फीमेल की age. So that's a different thing जो इंशाल्लाह हम आने वाले लेक्चर्स के अंदर भी देखेंगे। और so this is how you can actually calculate the, the mean average जिसे हम बोलते हैं, और आप डिफरेंट और लाइब्रेरीज़ को यूज़ करके उनसे भी आप मीन्स जो हैं उन्हें कैलकुलेट कर सकते हैं, जैसे साईपाई की लाइब्रेरी है। अब ये तो था सिंपल अरिथमेटिक mean, ठीक है। अब आप इसी के साथ एक और किस्म का mean भी कैलकुलेट कर सकते हैं। फ्रॉम साईपाई मैं यहाँ पे इंपोर्ट स्टैट्स में करता हूँ, यानी कि स्टैट्स का एल्गोरिथम निकालते हैं हम साईपाई से। ये लाइब्रेरी है। अब हमने क्या करना है, हमने जियोमेट्रिक mean कैलकुलेट करना है और फिर हमने क्या करना है, हमने हार्मोनिक mean भी कैलकुलेट करना है। तो कैसे करेंगे, स्टैट्स स्टैट्स लिखने के बाद डॉट, यहाँ पे हम लिखेंगे जो भी mean करना है, जी mean, ये हो गया जियोमेट्रिक mean. किस चीज़ का लेना है जी mean? फेयर का। तो ये आ गया मेरे पास इस तरीके से 0.00। ये क्यों आया इसको हम बाद में देखेंगे, but for now we have to concentrate कि हमारे पास ये किस तरीके से डेटा आ रहा है। अगर मैं सारे के सारे डी एफ पे लगाऊं तो ये मुझे एरर देगा। So we need to define any column जो हमारे पास होना चाहिए। अब आपको भी पता है जियोमेट्रिक mean ये क्यों आ रहा है या मेरे पास फेयर का जियोमेट्रिक mean कम क्यों आया था, because there might be an issue with the data set, outliers हो सकते हैं और something else could happen in there, ठीक है। इस वजह से मैं क्या करूँगा, यहाँ पे अपना एक नमपाई की data is equal to NumPy की एक अरे बना लूँगा, N P dot array. Array बनाने के साथ ही मैं इसको कोई भी अरे बना लेता हूँ, 1 2 3 4 5, इसकी बजाय 10 20 30 40 50 कर लेते हैं <coughs> और इसको डेटा के इक्वल रख लेते हैं, डेटा। अब आप देखेंगे इसका जियोमेट्रिक mean 26 है, ठीक है। ये आ गया इसका जियोमेट्रिक mean. इसी का अगर मैंने स्टैट्स डॉट एच mean निकालूंगा तो ये मेरे पास हार्मोनिक mean आ जाएगा। सो इट्स वेरी सिंपल, आप हार्मोनिक mean देखें तो ये आ गया। अब अगर इसी का मैं ऑन एन average mean निकालता हूँ हार्मोनिक mean के अलावा, that would be stats dot mean, let me see, trim mean भी होता है कि इसमें हम वो भी निकाल सकते हैं, या ए अरिथमेटिक mean इसमें कहाँ गया। सो उसको हम से फॉर एग्जांपल अगर हम डेटा डॉट mean लिख देंगे तो वो हमारे पास अरिथमेटिक वहीं से निकाल लेते हैं फ़िलहाल। सो, आप देख सकते हैं अरिथमेटिक mean 30 है, हार्मोनिक mean 21 है और जियोमेट्रिक mean इसका 26 है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम परेशान हो जाएं कि इस पर कौन सा चलना है। ये डेटा की टाइप कौन सी है उसकी बेस पे पता लगना है कि आपका कौन सा mean आपने कैलकुलेट करना है। और अगर आप इसमें ट्रिम mean किसी की, किसी चीज़ का कैलकुलेट करना चाहते हैं, you can also do that. Let me try that, stats dot trim mean, और ये देखें पॉइंट वन का मतलब ये है कि हम 10% डेटा जो है वो ट्रिम कर रहे हैं, ठीक है। सो ये हमारे पास 30 आ गया। अगर मैं इसी को पॉइंट फाइव कर दूं, 20% डेटा गया, फिर भी यही है। पॉइंट फाइव कर, पॉइंट ज़ीरो फाइव कर दें तब भी यही है। So this is our trim mean. This is how you can actually calculate different types of mean. और आई एम होपफुल कि आपको mean की समझ आ गई है किस तरीके से आपका mean जो है वो कैलकुलेट किया जाता है और कैसे आप उन चीज़ों को अपनी नोटबुक के अंदर लिख सकते हैं, ठीक है जी। अगर आपने लाइक नहीं किया हुआ इस लेक्चर को अभी तक तो प्लीज़ कर दिए, क्योंकि अगर आप यहाँ तक सुन रहे हैं इसका मतलब you are interested to learn these things.